नमश्कार, आपका स्वागत है, मेरा नाम प्रतिभापांडे है और आप देख रहे हैं निरोक स्ट्रीट का यूटूब हेल्थ चैनल चावल खाने वालों के लिए एक अच्छी खबर है व्यग्यानिकों ने एक ऐसे चावल पर अनुसंधान किया है जो डाइबेटीज को शुरुवाती दोर में ही रोकने में सक्षम है इस चावल का नाम है जोहा चावल भारत के पूर्वोतर चेतर में उगाया जाने वाला सुगंदित जोहा चावल ब्लेट ग्लुकोस को कम करने और मधुमे की शुरुवात को रोकने में प्रभावी है यही कारण है कि व्यग्यानिकों ने जोहा चावल को डाइबेटीज प्रभंधन में प्रभावी बताया है विज्ञान और प्रादोग की विभाग के व्यग्यानिकों ने सुगंदित जोहा चावल के न्यूट्रास्यूटिकल गुणों का पता लगाया और इसमें फैटी एसिट यानि ओमेगा 6 और ओमेगा 3 एसिट का पता लगाया फैटी एसिट विभिन शारीरेक स्थितियों को बनाए रखने में मदद कर सकता है ओमेगा 3 फैटी एसिट, डाबेटीज, हिर्देर रोग और कैंसर जैसे कई मेटाबॉलिक रोगों से बचाव करता है जोहा ब्लेट ग्लुकोज को कम करने और डाबेटीज संक्रमित की शुरुवात को रोकने में भी प्रभावी साबित हुआ है शोद करताओं ने यह भी पाया कि सुगंदित जोहा चावल में व्यापक रूप से उब्बोग की जाने वाली गैर सुगंदित किस्म की तुलना में ओमेगा 6 से ओमेगा 3 का संतुलित अनुपात होता है मंत्राले के अनुसार जोहा चावल में कई अंटि आक्सिडेंट, फ्लेवोनोइट्स और फैनोलोग भी पाये जाते हैं धन्यवाद